भारत सरकार द्वारा कृषि उत्पाद विकास और भंडारण निगम अधिनियम 1956 अधिनियमित किए जाने के बाद देश में केंद्रीय और राज्य भंडारण निगमों की स्थापना हुई। इन निगमों को उन्नीस सौ बासठ में पूर्व अधिनियम को दोहराकर और भंडारण निगम अधिनियम उन्नीस सौ बासठ अधिनियमित करके कृषि उपज और कुछ अन्य वस्तुओं के भंडारण के उद्देश्य से निगमों के निगमन और विनियमन के लिए और उससे जुड़े मामलों के लिए फिर से स्थापित किया गया था। राजस्थान में राजस्थान राज्य भंडारण निगम RSWC की स्थापना 30 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी, जिसने वास्तव में 24 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन से काम करना शुरू कर दिया था। निगम के कार्य, जैसा कि Warehousing Corporation एक्ट उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ का सेंट्रल एक्ट अट्ठावन की धारा 24 में RSWC में प्रावधान किया गया है। एक, राज्य के भीतर ऐसे स्थानों पर गोदामों और गोदामों का अधिग्रहण और निर्माण कर सकता है, जैसा कि वो केंद्रीय भंडारण निगम के परामर्श के बाद निर्धारित कर सकता है। दो, कृषि उपज, बीज, खाद, उर्वरक, कृषि उपकरण और अधिसूचित वस्तुओं के भंडारण के लिए राज्य में गोदाम चला सकता है। दो, कृषि उपज, बीज, खाद, उर्वरक, कृषि उपकरण और अधिसूचित वस्तुओं के भंडारण के लिए राज्य में गोदाम चला सकता है। चार, कृषि उपज, बीज, खाद, उर्वरक, कृषि उपकरण और अधिसूचित वस्तुओं की खरीद, बिक्री, भंडारण और वितरण के उद्देश्य से केंद्रीय भंडारण निगम या सरकार के एजेंट के रूप में कार्य कर सकता है। पाँच, केंद्रीय भंडारण निगम के साथ राज्य सरकार के संयुक्त उद्यम के पूर्व अनुमोदन से प्रवेश करना तथा ऐसे अन्य कार्यों को कर सकता है जो निर्धारित किए जा सकते हैं।